hitler का उदय। hitler का जन्म अठारह में ऑस्ट्रिया में हुआ था। सेना में अपनी बहादुरी के लिए उसे कई तमगे मिले। पहले विश्व युद्ध के बाद जर्मनी के साथ हुए अन्याय ने उसे आग बबूला कर दिया। 1919 में वो जर्मन श्रमिक पार्टी में शामिल हो गया और उसका नाम बदलकर नेशनल सोशलिस्ट पार्टी कर दिया। यही पार्टी बाद में नाज़ी पार्टी बनी। 1930 की शुरुआत तक नाजी लोकप्रिय नहीं थे। 1919 में महामंदी के दौरान नाज़ीवाद ने एक जन आंदोलन का रूप ग्रहण कर लिया। इसने बेहतर भविष्य की आशा जगाई। 1932 तक आते आते सैंतीस फ़ीसद वोट के साथ नाज़ी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बन गई। hitler ज़बरदस्त वक्ता था और अपने भाषणों से लोगों को हिलाकर रख देता था। नाज़ी प्रचार में उसे जर्मनों के उद्धारकर्ता के रूप में पेश किया गया। उसने अपनी बड़ी बड़ी रैलियों के दौरान स्वास्तिक छपे लाल झंडों, पुस्तिकाओं और आडंबर और प्रदर्शन का प्रभावी ढंग से उपयोग किया। लोकतंत्र का ध्वंस। 30 जनवरी 1933 को राष्ट्रपति हिंडनबर्ग ने hitler को चांसलर का पदभार संभालने का न्यौता दिया। ये मंत्रिमंडल में सबसे शक्तिशाली पद था। सत्ता हासिल करने के बाद hitler ने लोकतांत्रिक शासन की संरचना को भंग करने की प्रक्रिया शुरू कर दी। फरवरी माह में जर्मन संसद भवन में हुए रहस्यमय अग्निकांड ने hitler को सारी शक्तियाँ हड़पने का बहाना दे दिया। 28 फरवरी 1933 को जारी किए गए अग्नि अध्यादेश फायर डिक्री के ज़रिए सभी नागरिक अधिकारों को निलंबित कर दिया गया। 3 मार्च 1933 को पारित कुख्यात विशेषाधिकार अधिनियम इनेबलिंग एक्ट के माध्यम से hitler ने जर्मनी में तानाशाही स्थापित कर ली। सभी राजनीतिक पार्टियों और ट्रेड यूनियनों पर पाबंदी लगा दी गई। पुलिस को दंड के साथ शासन करने की शक्ति दी गई।